आज इस वीडियो में इन्फर्मेशन प्रवाइट करवाने जा रहे हैं के टेट 2019 अप्लिकेशन फॉर्म के बारे में जो सब इंट्रस्टेड एलजिबल कांडिडेट टीचर पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं इसकी पूरे इंफर्मेशन जानने के लिए सब इंट्रस्टेड कांडिडेट हमारे इस वीडियो के साथ एंट तक बन रहे हैं इसकी पूरे इंफर्मेशन जानने के लिए चलते हैं हमारी वेबसाइट गैतरीजाब्स टॉट कॉम पे केलेला गवर्मेंट एजुकेशन बोर्ड चल दी अपनी ओफिशल वेबसाइट पे केट 2019 आप्लिकेशन फॉर्म रिलीस कर देगा जिन सबी कांडिडेट्स में जो सबी कांडिडेट्स टीचर पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इसकी लास्ट जुन से लेके 29 जुन तक है इसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन ना जो कांडिडेट्स क्लाश वन से लेके 5 में अप्लाई करना चाहते हैं उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन 12th क्लाश पाष्ट विद मिनमम 50 परसे वाक्स ऑन 2-years दिपलोमा इन elementary education किसे भी recognized board और institution से होना चाहिए जो candidate 6 to 8 class में apply करना चाहते हैं उनकी education qualification senior secondary with at least 50% marks and have a bachelor's in elementary education किसे भी recognized university और institution से होना चाहिए इसके minimum एच 18 years और maximum एच 40 years रही journal and OBC काटगरी candidates को application fee 500 पे करनी है और SCST काटगरी candidates को application fee 250 पे करनी है इसके application form में apply करने के लिए आप इनकी official website www.ktrad.kerala.gov.in पे जाके homepage पे दिये हुए k-trad application form 2019 पे क्लिक करके इसके application form में apply कर सकते हैं और हमने अपनी website के जरीए आपको कुछ direct link provide करवाए हैं आप इस link पे जाके इसके application form में apply कर सकते हैं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताएं और हमारी वीडियो को like and share करें और हमारे चानल को subscribe करें Thank you